हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। देखो यार, आज हम बात करने जा रहे हैं थर्टीन रीजंस वाई नाम की सीरीज़ की, जो 2017 में आई थिंक रिलीज़ हुई थी। मुझे इसकी रिलीजिंग ईयर तो नहीं पता, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आखिर ये सीरीज़ रिलीज़ कब हुई थी। तो आप ये सीरीज़ नेटफ्लिक्स पर एंजॉय कर सकते हो, कम से कम चार सीजन्स इसके अभी तक रिलीज़ हो चुके हैं। तो आज मैं आपको इसके season 1 के पहले छः एपिसोड्स के बारे में स्टोरी बताने जा रहा हूँ। एक्चुअली इसके तेरह एपिसोड्स है, लेकिन अगर मैं इसके तेरह एपिसोड्स एक्सप्लेन करने लग जाऊँ तो मुझे शायद से घंटों लग सकते हैं, क्योंकि ये जो एक्सप्लेनेशन है ये थोड़ी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन होने वाली है। तो आप सभी इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा ताकि आप इसके पहले छः एपिसोड्स को समझ सके। उसी के साथ साथ वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही मूवीज़ और Web series के रिलेटेड वीडियोस आप सभी के सामने रखता रहता हूँ। तो देखो यार, ये देखो यार, मैं आठ तारीख को जल्दी एक क्यू एन ए करने जा रहा हूँ, जहाँ पर उस क्यू एन ए की पोस्ट आपको अभी स्क्रीन पर दिख रही होगी। तो उस क्यू एन ए के पोस्ट के कमेंट कमेंट पर आप मुझे सवाल पूछ सकते हो, मैं हर एक सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हूँ। तो वो पोस्ट आपको कम्युनिटी सेक्शन में दिख जाएगी। तो यार जल्दी से जल्दी अपने सवाल मेरे से ज़रूर पूछ दीजिएगा। So without wasting any time let's start this video. तो इस कंप्लीट स्टोरी की शुरुआत होती शुरुआत में हम क्ले नाम के कैरेक्टर को देखते हैं, जो कि एक कॉलेज स्टूडेंट था और अपने स्कूल मतलब स्कूल स्टूडेंट था और स्कूल की तरफ जा रहा था। अब यहाँ पर जैसे ही वो स्कूल की तरफ जाता है तब वो एक लड़की के लॉकर के लॉकर पे आके रुकता है, जिसका नाम था हैना। एक्चुअली हैना ने कुछ समय पहले ही सुसाइड अटेम्प्ट करी थी, जिसकी वजह से क्ले जो था वो काफ़ी ज़्यादा परेशान था, क्योंकि हैना जो थी वो एक्चुअली एक तरह से उसके क्लासमेट भी थी, उसकी सीनियर भी थी और उसके साथ वो उसके साथ काम वगैरह भी किया करती थी। मतलब जहाँ पर क्ले पार्ट टाइम जॉब किया करता था वहीं पर ही हैना भी काम करती थी, जिसकी वजह से इन दोनों की काफ़ी अच्छी दोस्ती थी। अब यहाँ पर हैना के जाने की वजह से सभी लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान थे और जो स्कूल प्रशासन थी वो भी काफ़ी ज़्यादा परेशान थी, क्योंकि ऐसे दो केसेस अभी तक सुसाइड के आ चुके थे, जिसकी वजह से स्कूल की इज्जत पूरी तरीके से दाव पर लगी थी, जिसकी वजह से स्कूल वाले जो थे वो एक फ्यूनरल अरेंज करना चाहते थे हैना के लिए, जिसकी वजह से उस फ्यूनरल के दौरान क्ले जो था वो काफ़ी ज़्यादा मायूस था और काफ़ी ज़्यादा दुखी था। इसकी वजह से वो बीच में ही फ्यूनरल को छोड़कर अपने घर की तरफ जाता है। अब यहाँ पर अपने घर की तरफ जाते वक्त उसे एक घर के बाहर एक कुरियर दिखता है, जहाँ पर जिस कुरियर के अंदर कम से कम तेरह टेप्स थे और उन टेप्स के टेप्स के ऊपर एक खत था, जहाँ पर इस खत पर लिखा था हैना। अब यहाँ पर इन टेप्स टेप्स जो थे उन्हें देखने के बाद क्ले काफ़ी ज़्यादा हैरान हो हो चुका था, जिसकी वजह से क्ले जो था वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था इन सारे टेप्स को सुनने के लिए। और तब उसके पास प्ले रिकॉर्डर नहीं था, जिसकी वजह से वो अपने एक दोस्त टोनी न, टोनी से वो प्ले रिकॉर्डर मांगता है। अब यहाँ पर प्ले रिकॉर्डर मिलने के बाद जब वो पहली टेप को सुनता है तब हैना जो थी वो ये कहती है कि मैं चाहती हूँ कि तुम इस टेप्स को सुनो, क्योंकि मैंने ऐसे तेरह रीजंस तुम्हारे सामने रखे हैं जिसकी वजह से मैंने सुसाइड अटेम्प्ट करी, मतलब मैंने जो सुसाइड अटेम्प्ट करी थी ये सब इन तेरह रीजंस के इर्द गिर्द लिखे हुए हैं, जिसकी वजह से तुम इस हर टेप्स को एक बार तो भी ज़रूर सुन लेना। अगर और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि इसकी जो एक कॉपी है वो मेरे एक one of the most trusted person के पास है और दूसरी कॉपी जो है वो तुम्हारे पास है और अगर तुम चाहो तो इसे लीक भी करवा सकते हो। मतलब जो जो कुछ मेरे साथ हुआ है वो आगे चलकर किसी भी, किसी के भी साथ ना हो, इसकी वजह से मैंने ये तेरह रिकॉर्डिंग्स बनाई है। अब यहाँ पर क्ले जो था वो सबसे पहली रिकॉर्डिंग सुनता है जिसमें हमें हैना की वॉइस सुनाई देती है और तब हैना जो थी वो ये कहती है कि जब मेरा पहला दिन स्कूल में था तब स्कूल के पहले दिन से पहले मैं एक पार्टी में गई थी, जहाँ पर इस पार्टी में मेरे उसी स्कूल के कुछ दोस्त मिला, मतलब उसी स्कूल के कुछ लोग थे और इन्हीं लोगों में से एक क्ले नाम का लड़का था, जहाँ पर क्ले से मेरे काफ़ी अच्छी दोस्ती थी। मतलब क्ले जो था वो एक अच्छी तरह का लड़का था और इंट्रोवर्ट टाइप का लड़का था, इसी वजह से क्ले से मेरे काफ़ी अच्छी दोस्ती थी और इसी पार्टी के दौरान मेरी मुलाकात जस्टिन नाम के एक लड़के से हुई। अब यहाँ पर जस्टिन जो था वो काफ़ी ज़्यादा हैंडसम और इम्प्रेसिव टाइप का इंसान था और मुझे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगा, जिसकी वजह से धीरे धीरे मैं जस्टिन से बातें करना स्टार्ट की। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि जस्टिन जो था वो भी अब हैना के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिए जा रहा था, जिसकी वजह से हैना जो थी वो और भी ज़्यादा जस्टिन से प्यार करे जा रही थी। और एक दिन ऐसा होता है कि जस्टिन और हैना ये दोनों एक डेट पर जाते हैं, जहाँ पर डेट के डेट के वक्त वो एक पार्क की तरफ जाते हैं और इस पार्क के दौरान जस्टिन जो था वो हैना के साथ संबंध बनाने की कोशिश करता है, जहाँ पर उसके साथ संबंध बनाने के बाद हैना भी उसे कुछ नहीं बोलती, लेकिन अगले दिन वो जो फ़ोटोज़ थी, जो एक्चुअली जस्टिन जब हैना के साथ संबंध बना रहा था वो फ़ोटोज़ उसने पूरे कॉलेज में लीक कर दी थी, जिसकी वजह से हैना की जो इज्जत थी वो पहले दिन से ही दाव पर लग चुकी थी। और तब हैना जो थी उसके अंदर ये रीज़न आया कि वो सुसाइड अटेम्प्ट करेगी और यही उसके लाइफ का सबसे पहला रीज़न था जब उसने ये डिसाइड किया कि वो सुसाइड अटेम्प्ट करेगी। अब यहाँ पर क्ले जो था वो इस पहले टेप के पहले हाफ को सुनने के बाद वो दूसरे हाफ को प्ले ऑन करता है, जहाँ पर दूसरे हाफ को प्ले ऑन करने के बाद ये जो दूसरा हाफ था ये नई दोस्ती के ऊपर था। अब यहाँ पर ये दूसरे हाफ में हम ये देखते हैं कि हैना जो थी जब एक प्रिंसिपल ऑफिस में कुछ जमा करने गई थी तभी उसकी मुलाकात वहाँ पर जेसिका नाम के एक लड़की से हुई थी, जहाँ पर जेसिका जो थी वो एक्चुअली हैना की एक पार्टनर भी बन चुकी थी, क्योंकि जो उनके सब्जेक्ट टीचर्स थे वो सभी लोग एक दूसरे को पार्टनर्स बनाते थे ताकि ये सारे पार्टनर्स आगे चलकर कॉलेज के प्रोजेक्ट्स वगैरह एक साथ कर सके। और इसी प्रोजेक्ट के दौरान हैना और जेसिका ये दोनों ये दोनों भी एक साथ आ चुके थे, जिसकी वजह से हैना और जेसिका इन दोनों के बीच में काफ़ी अच्छी दोस्ती हो चुकी थी। अब यहाँ पर हैना और जेसिका जो थी ये दोनों एक कैफ़े में हमेशा जाया करते थे, जहाँ पर उस कैफ़े में जाने के बाद हैना की मुलाकात वहाँ पर एक लड़के से होती है जो उन दोनों को काफ़ी टाइम से देखे जा रहा था। अब यहाँ पर हैना और जेसिका जब उन लड़के से पूछती है कि आखिर वो कौन है, तब वो लड़का लड़का खुद को एलेक्स नाम से इंट्रोड्यूस करवाता है, जहाँ पर वो ये कहता है कि वो एक्चुअली उन्हें काफ़ी टाइम से देख रहा है और वो उनसे दोस्ती करना चाहता है, जहाँ पर वो जहाँ पर वो उनके साथ थोड़ा घूमना चाहता है, क्योंकि एलेक्स जो था वो एक तरह का इंट्रोवर्ट किस्म का इंसान था, जिसकी वजह से वो इन दोनों के साथ घूमना चाहता है। जहाँ पर हैना और जेसिका उसकी दोस्ती को एक्सेप्ट कर लेते हैं और तब ये तीनों काफ़ी अच्छे दोस्त बन चुके थे।
अब यहाँ पर इन तीनों की दोस्ती जल्द ही ख़त्म होने वाली थी, क्योंकि हैना जो थी उसे अब एलेक्स धीरे धीरे पसंद आने लगा था because of his introvert behaviour और उसे साथ उसकी अच्छाई की वजह से, जहाँ पर उसे हाँ, उसे एलेक्स काफ़ी ज़्यादा पसंद आने लगा था, लेकिन उसे इस बात का कोई भी फिक्र नहीं था कि उसकी दोस्त क्या सोचती है, जिसकी वजह से वो धीरे धीरे जेसिका को इग्नोर करना स्टार्ट कर रही थी और सारी बातें एलेक्स की ही सुन रही थी। जहाँ पर हम ये देखते हैं कि एलेक्स और जेसिका ये एक दिन जब एक जब एक डिनर करने जाते हैं तब वहाँ पर हैना भी पहुँच जाती है, जहाँ पर हैना को ये बात पता चलती है कि जेसिका जो थी वो सीक्रेटली सीक्रेटली एलेक्स को डेट कर रही थी, जहाँ पर एलेक्स को डेट करने की वजह से हैना जो थी वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुकी थी और तब उसने ये डिसाइड किया था कि वो हैना मतलब वो एलेक्स और उसे साथ जेसिका इन दोनों से अपने रिश्ते तोड़ देगी और तब वो उन दोनों को छोड़कर चली जाती है, जिसके बाद हम ये देखते हैं कि जेसिका ने थोड़े दिनों के बाद एलेक्स के साथ भी ब्रेकअप कर लिया है और एलेक्स के साथ ब्रेकअप करने के बाद वो जस्टिन के साथ रिलेशनशिप में आ चुकी है। एक्चुअली जस्टिन जो था वो एक तरह का ठरकी टाइप का इंसान था, जिसकी वजह से हैना इस बात से काफ़ी ज़्यादा हैरान थी कि आखिर जेसिका ऐसे शख्स को अपना बॉयफ्रेंड कैसे सुन सकती है, जिसकी वजह से हैना जो थी उसकी जेसिका के साथ पूरी तरीके से दुश्मनी बढ़ चुकी थी और ये उसके सुसाइड का दूसरा रीज़न था। अब यहाँ पर इस टेप के ख़त्म होने के बाद ही क्ले जो था वो जेसिका से बात करने जाता है, जहाँ पर जेसिका जो थी वो उसे एंग्रीली अवॉइड करती है और जब वो एलेक्स से इस बारे में बात करता है तब एलेक्स जो था वो उसे थोड़ी बहुत बातें बताता है, जहाँ पर वो ये कहता है कि हैना का जो बिहेवियर है वो काफ़ी ज़्यादा वियर्ड है, जिसकी वजह से मैंने उसे छोड़ने का डिसाइड किया। अब यहाँ पर क्ले जो था वो वो एलेक्स से और भी थोड़ी बातें करने की सोच रहा था, जहाँ पर इसी कैफ़े में, जिस कैफ़े में हमेशा एलेक्स का आना जाना था, उसी कैफ़े में उसकी मुलाकात टोनी और हैना की मदर से होती है, जहाँ पर टोनी जो था वो हैना की मदर की काफ़ी टाइम से हेल्प कर रहा था इस हैना के केस को सॉल्व करने के लिए, जिसकी वजह से हैना, जिसकी वजह से टोनी को वहाँ पर देखते ही क्ले जो था वो थोड़ वो थोड़ा सा हैरान हो जाता है और वहाँ से निकल जाता है, जिसके बाद वो एलेक्स से वापस बात करने की कोशिश करता है, लेकिन एलेक्स जो था वो उसे वापस अवॉइड करके वहाँ से चले जाता है, जिसके बाद जिसके बाद क्ले जो था वो जस्टिन का पीछा करना स्टार्ट करता है, जहाँ पर जस्टिन जो था वो क्ले से काफ़ी अच्छी तरीके से बातें करता है और तब वो क्ले और एलेक्स इन दोनों को बुलाता है, जहाँ पर वो इन दोनों को ज़बरदस्ती बियर पिलाता है, जिसके बाद हम ये देखते हैं कि कि जस्टिन जो था वो क्ले के साथ दोस्ती करने, करना चाहता था और ये उसका फ़ायदे का ही रास्ता था, क्योंकि जस्टिन ये बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि क्ले उसके जितने भी रिकॉर्डिंग्स है जो एक्चुअली हैना ने रिकॉर्ड कर रखे हैं उन सारे रिकॉर्डिंग्स को एक्सपोज कर दे, जिसकी वजह से वो कभी नहीं, ये नहीं चाहता था कि कुछ ऐसा हो जाए, जिसकी वजह से वो क्ले से हमेशा दोस्ती रखना चाहता था ताकि वो क्ले को सीक्रेटली समझा सके कि वो ऐसा बिल्कुल भी ना करे।
अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि क्ले जो था जब दूसरी टेप का पहला हाफ़ सुनता है तब दूसरी टेप का पहला हाफ़ ये टाइलर नाम के एक लड़के के इर्द गिर्द लिखा गया था, जहाँ पर टाइलर जो था वो एक तरह का फोटोग्राफर टाइप का लड़का था जिसे हमेशा फोटोग्राफी का भूत सवार होता था। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि टाइलर जो था वो धीरे धीरे हैना की फ़ोटोज़ निकाले जा रहा था सीक्रेटली, जहाँ पर हैना को पहले पहले तो इतना शक नहीं हो रहा था, लेकिन धीरे धीरे उसे ऐसा शक हो रहा था कि शायद से कोई तो भी उसे स्टॉक कर रहा है, जिसकी वजह से वो ज़्यादातर इन बातों पर ध्यान नहीं दे रही थी। और एक दिन जब उसकी दोस्त एक दिन उसने एक दोस्त दोस्त बनवाई थी कॉलेज में जिसका नाम था कर्टनी, और जब वो कर्टनी को अपने घर पर एक पार्टी के लिए इनवाइट करती है तब कर्टनी जो थी, कर्टनी और हैना ये दोनों थोड़ी सी शराब पी लेते हैं, जिसके बाद ये दोनों ट्रूथ एंड डेयर खेलने का डिसाइड करते हैं। अब यहाँ पर इसी ट्रूथ एंड डेयर के बीच में हाँ, कर्टनी जो थी वो हैना को ये डेयर देती है कि उसे कर्टनी को किस करना पड़ेगा, जिसकी वजह से हैना जब उस हैना और कर्टनी ये दोनों जब किसिंग कर रहे थे तभी तभी टाइलर जो था वो इन दोनों की उस समय में फ़ोटो खींच लेता है, जिसके बाद हैना जो थी वो टाइलर को समझाती है और उसे ऐसा उसको वो फ़ोटोज़ डिलीट करने को कहती है, जहाँ पर टाइलर जो था वो उसे वो सारी फ़ोटोज़ दे देता है जो उसने हैना की खींची थी, जिसके बाद हैना को ऐसा लगता है कि शायद से टाइलर एक अच्छे किस्म का लड़का है। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि अगले दिन हैना और कर्टनी इन दोनों की फ़ोटोज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल हो चुकी थी, जहाँ पर पूरा कॉलेज हैना और कर्टनी इन दोनों को काफ़ी सारी गालियाँ सुना रहा था, क्योंकि हैना और कर्टनी की जो फ़ोटोज़ थी अनड्रेस्ड वो पूरी तरीके से कॉलेज में वायरल हो चुकी थी, जिसकी वजह से हैना और कर्टनी इन दोनों के बीच की भी दोस्ती टूट चुकी थी और वो इसका तीसरा रीज़न था जिसकी वजह से उसने सुसाइड करी थी। अब यहाँ पर क्ले जब उसका दूसरा हाफ़ सुनने से पहले वो टाइलर से इस बारे में बात करता है, जहाँ पर वो टाइलर को ये कहता है कि आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, जहाँ पर टाइलर का ये कहना था कि एक्चुअली वो सब सिर्फ एक प्रैंक था और उसे साथ वो सिर्फ एक मजाक करना चाहता था, जहाँ पर क्ले जो था वो टाइलर से सारी फ़ोटोज़ मांगने की ज़िद करता है जो उसने हैना की फैलाई थी, लेकिन टाइलर जो था वो उसे फ़ोटोज़ देने को रेडी नहीं था, जिसकी वजह से क्ले जो था वो काफ़ी ज़्यादा अपसेट हो चुका था। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि क्ले जब उसका सेकेंड हाफ सुनता है उस टेप का, तब उस टेप के सेकेंड हाफ को सुनने के बाद उसे ये बात पता चलती है कि कर्टनी जो थी, मतलब कर्टनी जो थी उसने हैना के साथ दोस्ती तोड़ दी है, जिसकी वजह से हैना को सभी लोग बुरा समझ रहे थे और हैना के ऊपर काफ़ी सारे मजाक बन रहे थे और उसका काफ़ी सारा मजाक बनने की वजह से हैना जो थी वो धीरे धीरे डिप्रेशन की ओर जा रही थी और इसी वजह से वो ये चाहती थी कि कोई तो भी उसे सपोर्ट करे। अब यहाँ पर एक दिन एक पार्टी होती है जो एक्चुअली जेसिका, जो एक्चुअली कॉलेज की आफ्टर पार्टी थी, जहाँ पर इस कॉलेज के स्पोर्ट्स के आफ्टर पार्टी के दौरान कर्टनी और उसे वहाँ पर सभी लोग मौजूद थे, जहाँ पर क्ले जो था वो फर्स्ट टाइम हैना से हैना के साथ डांस करता है, जहाँ पर हमें ये बात पता चलती है कि क्ले जो था वो एक्चुअली हैना को धीरे धीरे पसंद करने लगा था, लेकिन वो उसके पास हिम्मत नहीं थी जिसकी वजह से वो हैना को बता सके कि वो उसे पसंद करता है, क्योंकि उसे ऐसा लगता था कि शायद उस हैना उसके रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट नहीं करेगी, जिसकी वजह से वो धीरे धीरे सिर्फ उसके एज अ फ्रेंड जोन की तरह ही रहना सूटेबल समझता था। अब यहाँ पर इस पार्टी के दौरान जब क्ले और हैना का डांस खत्म होता है, तब हम ये देखते हैं कि हैना को सभी लोग लेस्बियन लेस्बियन करके चिल्ला रहे थे, चिढ़ा रहे थे, जिसकी वजह से हैना जो थी वो बीच पार्टी को छोड़कर कर्टनी से मुलाकात करती है, जहाँ पर उसे ये बात पता चलती है कि कर्टनी ने हैना के खिलाफ ये सारी बातें फैलाई थी कि वो एक तरह की लेस्बो है, जिसकी वजह से अब हैना की इज्जत और भी ज़्यादा उतर चुकी थी और ये उसका चौथा रीज़न था जिसकी वजह से उसने सुसाइड अटेम्प्ट करी। अब यहाँ पर इस रीज़न को सुनने के बाद क्ले जो था वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो चुका था और तब उसने ये डिसाइड किया था कि वो टायलर और इन सभी को पूरी तरीके से एक्सपोज करके रखेगा, क्योंकि उसने हैना के साथ जो भी किया वो बहुत ज़्यादा गलत किया, जिसकी वजह से वो धीरे धीरे टायलर का पीछा करना स्टार्ट करता है, जहाँ पर वो टायलर की एक न्यूड इमेज निकालता है और उस न्यूड इमेज को पूरे स्कूल में फैला देता है, जिसकी वजह से टायलर की जो बची कुची इज्जत थी वो भी पूरी तरीके से चली गई थी और धीरे धीरे सभी लोग टायलर को काफ़ी ज़्यादा परेशान करने लगे थे, जिसकी वजह से जब वो इसके बारे में क्ले से पूछता है तब क्ले उसे ये जवाब देता है कि तुम्हारे से ये कहानी स्टार्ट हुई है जिसकी वजह से तुम सभी अभी ज़रूर भुगतोगे। अब यहाँ पर टायलर के साथ यह हादसा होने की वजह से जस्टिन और उसकी जो गैंग थी वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुकी थी और तब इनका ये मानना था कि वो क्ले को बीच रास्ते से ही हटा दे ताकि वो उसे बीच रास्ते से हटाकर इस केस के ऊपर की पूरी इन्वेस्टिगेशन को हमेशा हमेशा के लिए मिटा दे, जिसकी वजह से वह एलेक्स को अपने साथ लेकर एक दिन एक दिन क्ले को वो बाहर ले जाते हैं, जहाँ पर वो क्ले, जहाँ पर वो क्ले को एलेक्स की गाड़ी में बिठाते हैं और तब एलेक्स जो था वो काफ़ी स्पीडली ड्राइव करता है, जिसके बाद क्ले जो था वो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और तब वो सबसे ये कहता है कि वो इस केस के ऊपर बिल्कुल भी काम नहीं करेगा, जिसके बाद एलेक्स जो था वो गाड़ी रोकने को तैयार नहीं था, जहाँ पर हम ये देखते हैं कि पुलिस जो थी वो स्पीड लिमिट क्रॉस होने की वजह से एलेक्स की गाड़ी को रोक लेती है, जहाँ पर हम सभी को ये बात पता चलती है कि जो पुलिस ऑफिसर था वो एक्चुअली एलेक्स के फादर ही थे, जिसकी वजह से जस्टिन और उसकी गैंग और भी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और तब वो क्ले को ये धमकाते हैं कि एलेक्स के फादर अब पुलिस ऑफिसर है, जिसकी वजह से पुलिस भी अब हमारा कुछ भी नहीं उखाड़ सकती और तुम्हें अगर ज़्यादा आ रही है तो हम तुम्हें भी ख़त्म कर देंगे। जिसके बाद जिसके बाद क्ले जो था वो उनकी हर एक बात को मान लेता है और इस केस को रोकना बंद करता है, लेकिन वो उनके टे, टेप्स को ज़रूर सुनने की कोशिश करता है, जहाँ पर वो एक दिन कर्टनी को अपने साथ बुलाता है और उसकी ग्रेव पर यानी हैना की ग्रेव के पास ले जाता है, जहाँ पर वो हैना की ग्रेव के पास ये कहता है कि तुम एक्चुअल में लेस्बो थी और तुमने इसका पूरा इल्ज़ाम हैना के ऊपर लगा दिया, जहाँ पर कर्टनी का ये कहना था कि एक्चुअली उसके गे फादर्स होने की वजह से वो काफ़ी टाइम से बेइज्जती सही जा रही थी, जिसकी वजह से वो ये चाहती थी कि इस कंप्लीट बेइज्जती का पूरी तरीके से समापन हो पाए, जिसकी वजह से उसने ये डिसाइड किया कि वो हैना के ऊपर ये सारा इल्ज़ाम लगा देगी ताकि हैना के ऊपर सारा इल्ज़ाम लगाने के बाद वो इस पूरे आरोप से बच जाएगी। जिसके बाद हम ये देखते हैं कि क्ले जो था वो कर्टनी से ये कहता है कि तुम जैसी लड़कियों को तुम जैसी लड़कियां बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करती अच्छा पना। जिसके बाद वो जिसके बाद कर्टनी जो थी वो वहाँ से चली जाती है और तब और तब क्ले जो था वो अकेला ही हैना की ग्रेव को देखे जा रहा था, जहाँ पर टोनी भी वहाँ पे आता है और तब टोनी जो था वो उसे सारी सच्चाई बताता है कि उस पार्टी के बाद मतलब जो पार्टी एक्चुअली हुई थी कॉलेज कॉलेज की जो आफ्टर पार्टी थी, उस पार्टी के बाद जब हैना काफ़ी ज़्यादा परेशान थी और हैना काफ़ी ज़्यादा परेशान थी तब तब टोनी ने ही उसकी हेल्प करी थी, जहाँ पर टोनी ने उसे इमोशनली काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट दिया था और टोनी और हैना इन दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा दोस्त दोस्ती बढ़ चुकी थी, जिसकी वजह से हैना जो दूसरे शख्स की बात कर रही थी, जिसे वो काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट करती थी और दूसरे शख्स के बाद जो दूसरी वाली कॉपीज़ थी इन टेप्स की, वो और कोई नहीं बल्कि टोनी ही था, जहाँ पर टोनी जो था वो क्ले को ये समझाने की कोशिश करता है कि तुम्हें इस केस से बिल्कुल भी नहीं हटना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ आज हैना के साथ नहीं बल्कि ये हर एक लड़की के साथ होते आ रहा है, जिसकी वजह से इन सब की गलतियों के जिम्मेदार सिर्फ जस्टिन या फिर उसकी गैंग या एलेक्स जेसिका ये सब नहीं बल्कि हम सभी लोग हैं और हम सभी लोग जो जज करते हैं उसी की वजह से ये सारी क्राइम्स आजकल बढ़ते जा रहे हैं। और तभी क्ले जो था उसे काफ़ी ज़्यादा गिल्ट होता है कि आखिर उसने ऐसा क्यों किया और उसने हैना को इमोशनल सपोर्ट क्यों नहीं दिया जो उसे चाहिए था। जिसके बाद वो तीसरे टेप का तीसरे टेप का वो दूसरा पार्ट सुनता है, जहाँ पर उस दूसरे पार्ट में हम ये बात पता करते हैं कि एक्चुअली एक्चुअली एक बार कॉलेज में जब वैलेंटाइंस डे का वक्त चल रहा था तब हैना ने अपना नाम रजिस्टर किया था एज अ डेटिंग वगैरह के लिए कि मतलब वहाँ पर एक ऐसा होता है कि ज़्यादातर लोग जो लड़कियाँ होती है वो अपना नाम, लड़के लड़के अपना नाम रजिस्टर करते हैं ताकि उनके हिसाब से, उनके आदतों के हिसाब से वो उन्हें डेट्स दे सके। जहाँ पर हैना जो थी वो अपना नाम रजिस्टर करती है और उसकी ये इच्छा थी कि वो क्ले के साथ डेट पे जाए, क्योंकि धीरे धीरे अब हैना को भी क्ले के ऊपर क्रश आ रहा था, लेकिन क्ले को उसकी एक भी बात समझ नहीं आ रही थी, जिसकी वजह से क्ले जो था वो अपने ही मॉल में जीता जा रहा था। जहाँ पर हैना जो थी वो अपने डेट लिस्ट में नाम डालती है, जहाँ पर उस डेट लिस्ट में नाम आने के बाद उसकी मुलाकात एक लड़के से होती है, जिस उसकी मुलाकात एक लड़के से होती है जिसका नाम था मार्कस। अब यहाँ पर मार्कस जो था वो एक्चुअली एक स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स पर्सनालिटी था, मतलब वो स्पोर्ट्स वगैरह में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव था, जिसकी वजह से हैना को ऐसा लगता है कि शायद उसे उसका पार्टनर मिल चुका है, जिसकी वजह से वह हैना के साथ एक डेट प्लान करता है। जहाँ पर हैना जो थी जब मार्कस के साथ डेट पे जाती है तब वो अपने कुछ दोस्तों को भी बुलाता है, जहाँ पर अपने दोस्तों को बुलाने के बाद मार्कस जो था वह हैना को काफ़ी वियर्डली टच टच किए जा रहा था, जिसकी वजह से हैना को ऐसा शक होता है कि शायद से वो उसके ऊपर गंदी नज़र डाल रहा है, जिसकी वजह से वो मार्कस को वहाँ से भगा देती है। जिसके बाद हम ये देखते हैं कि हैना जो थी वो काफ़ी ज़्यादा रोए जा रही थी और ये शायद से उसका अगला रीज़न था सुसाइड करने का। जहाँ पर हम सभी लोग ये देखते हैं कि क्ले जो था वो काफ़ी ज़्यादा गिल्टी फील कर रहा था, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि उस अगर वो उसके साथ होता है तो शायद से हैना सुसाइड नहीं करती, जिसकी वजह से हैना जिसकी वजह से क्ले जो था वो और भी ज़्यादा परेशान हुए जा रहा था। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि स्कूल में यहाँ पर हम ये देखते हैं कि स्कूल में एक बार स्कूल में एलेक्स जब अपने क्लासेस में जा रहा था, तभी जस्टिन की जो गाड़ी थी वो उससे टकरा जाती है, जिसकी वजह से एलेक्स और जस्टिन के बीच एक बहुत लंबी फाइट होती है, जहाँ पर इस फाइट की वजह से एलेक्स को काफ़ी ज़्यादा चोट लगी थी और तब एलेक्स को चोट लगने की वजह से एल एलेक्स को चोट लगने की वजह से एलेक्स को थोड़े समय के लिए सस्पेंड किया गया था और जस्टिन को कोई भी सज़ा नहीं सुनाई गई थी, जिसकी वजह से एलेक्स जो था वो इन सभी को हिपोक्रेट्स कहता है कि तुमको अगर मतलब तुम मेरे फ़ायदे के मतलब तुम अपने फ़ायदे के लिए मेरा यूज़ कर रहे थे और अभी तुम्हारा फ़ायदा ख़त्म हुआ तो तुमने मुझे तुमने मुझे फेंक दिया, जिसकी वजह से वो उन लोगों को हिपोक्रेट्स कह के वहाँ से चले जाता है। जिसके बाद हम ये देखते हैं कि क्ले जो था वो हाँ वो शेरी नाम की एक लड़की को शेरी नाम की एक लड़की को प्रोजेक्ट करने में हेल्प करता है, जहाँ पर शेरी जो थी वो उसके साथ प्रोजेक्ट करने के लिए रेडी हो जाती है और जब क्ले उसे अपने घर पे ले जाता है तब शेरी जो थी, शेरी और क्ले ये दोनों एक दूसरे को किस करते हैं, जिसके बाद शेरी जो थी वो ये सच्चाई बताती है कि एक्चुअली इन सभी में हैना की बिल्कुल भी गलती नहीं थी, क्योंकि मार्कस ने अपना नाम हैना की लिस्ट में इसी वजह से जोड़ा था ताकि वो अपने दोस्तों के सामने एक स्टड प्रूफ करवा सके, जिसकी वजह से और ये बात शेरी को पता थी, जिसकी वजह से क्ले जो था वो अब शेरी के ऊपर भी नाराज़ हो चुका था और वो उसे वहाँ से भगाने की कोशिश करता है, जिसके जिसके बाद हम ये देखते हैं कि क्ले जो था वो अब इस केस से बिल्कुल भी नहीं हटने वाला था और वो इस केस को काफ़ी अच्छी तरीके से सॉल्व करने वाला था ताकि इस केस को सॉल्व करने के बाद वो हैना को इंसाफ दिला सके और यहीं पर ही इसका सिक्स्थ एपिसोड ख़त्म होता है। तो फिर यार ये थी स्टोरी इसके पहले छः एपिसोड्स की, आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। सो मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।